हेलो दोस्तों, अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार रुपये है और उस बजट में आप एक बेस्ट लैपटॉप लेना चाहते हैं, आप एकदम सही वीडियो को देख रहे हैं।
नहीं।
जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी को top five best laptop under twenty five thousand rupees बताऊंगा और जितने भी लैपटॉप आज मैं आप सभी को बताऊंगा उन सारे लैपटॉप्स के फीचर को देखने के बाद में आपका भी रिएक्शन कुछ इस प्रकार से रहेगा। और इन सारे लैपटॉप्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से भी जाके चेक कर सकते हैं इसके प्राइस और फीचर्स को। और दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि कौन से टॉप फाइव बेस्ट लैपटॉप हैं जो आज की इस लिस्ट में आते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज की लिस्ट में जो पांचवें नंबर पे लैपटॉप आता है वो फुजित्सु की तरफ से है और वो है Fujitsu Lifebook A five seven three. अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 15.6 इंच की एलईडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको विंडोज 10 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है और इसमें आपको Intel core i five third generation processor देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 2.6 गीगाहर्ट्ज प्रोसेसर स्पीड भी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको Intel H D graphic processor भी देखने को मिल जाता है। रैम टाइप की बात करें तो इसमें आपको D D R three H D RAM type देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको four G B RAM two ninety G B का एस एस डी भी देखने को मिल जाता है। लेकिन इसमें आपको ना तो वेब कैम देखने को मिलता है और ना ही डिस्क ड्राइव देखने को मिलता है। बात करें इसके प्राइस की तो आपको इक्कीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल बात करें दोस्तों इस लैपटॉप की तो इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है वो आपको 15.6 इंच की एक बिग डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। आप नॉर्मल यूज के लिए उसको यूज कर सकते हैं, गेमिंग वगैरह के लिए आप उसको यूज नहीं कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों इसमें हम ना तो आपको वेब कैम देखने को मिलता है और ना ही इसमें आपको डीवीडी ड्राइव देखने को मिलता है, जो कि अगर आपको डीवीडी ड्राइव नहीं मिलता तो भी चल जाता, लेकिन इसमें आपको वेब कैम देना चाहिए था। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज की लिस्ट में जो चौथे नंबर पे लैपटॉप आता है वो Asus की तरफ से है और वह Asus Chromebook Flip। इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 11.6 इंच की H D L E D backlit L C D anti glare display देखने को मिल जाती है। इसमें आपको 200 निट्स ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाता है और इसमें आपको 65% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिल जाता है। और इसमें आपको गूगल क्रोम ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है और इसमें आपको Intel Celeron dual core processor भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको one point one gigahertz processor speed भी देखने को मिल जाता है और इसमें आपको Intel U H D six hundred graphic processor भी देखने को मिल जाता है। रैम टाइप की बात करें तो इसमें आपको L P D D R four X RAM type देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको four G B RAM sixty four G B का एस एस डी भी देखने को मिल जाता है। और इसमें आपको WiFi, Bluetooth, web cam, dual speaker जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन इसमें भी आपको डीवीडी ड्राइव देखने को नहीं मिलता है। बात करें इसके प्राइस की तो आपको चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल बात करें दोस्तों इस लैपटॉप की तो इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है वो एक बिग डिस्प्ले तो देखने को नहीं मिलती है, लेकिन जो डिस्प्ले देखने को मिलती है वो आपको H D anti glare display देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत बड़ी बात है। और जो प्रोसेसर देखने को मिलता है दोस्तों उससे आप नॉर्मल यूज कर पाएंगे, गेमिंग वगैरह के लिए या वीडियो एडिटिंग के लिए ये यूज नहीं कर पाएंगे। लेकिन इसमें आपको जो बाकी फीचर्स देखने को मिलते हैं जैसे कि वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, वेबकैम हो गया, यहाँ तक कि दोस्तों आपको इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत बढ़िया है।
तो अब बात करते हैं दोस्तों आज की लिस्ट में जो तीसरे नंबर पे लैपटॉप आता है वो एचपी की तरफ से है और वह है HP ProBook। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 14 इंच की एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको विंडोज 10 प्रो ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। इसमें आपको Intel i5 second generation processor देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 2.3 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर स्पीड देखने को मिल जाता है, जिसको आप टर्बो बूस्ट कर सकते हैं अप टू 2.9 गीगाहर्ट्ज़ तक। और इसमें आपको integrated Intel HD graphics 3000 graphic processor देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको four G B RAM, three hundred twenty G B का हार्ड डिस्क भी देखने को मिल जाता है। और इसमें भी आपको वाईफाई, ब्लूटूथ, वेबकैम जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन इसमें भी आपको डीवीडी ड्राइव देखने को नहीं मिलता है। बात करें इसके प्राइस की तो आपको इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल बात करें दोस्तों इस लैपटॉप की, तो इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है और जो ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है, बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। साथ ही में दोस्तों इसमें आपको वाईफाई, ब्लूटूथ, वेबकैम जैसे फीचर भी देखने को मिल जाते हैं, लेकिन इसमें आपको डिस्क ड्राइव देखने को नहीं मिलता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज की लिस्ट में जो दूसरे नंबर पे लैपटॉप आता है वो अविता की तरफ से है और वो है Avita Essential. अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 14 इंच की full H D plus anti glare display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 64 बिट विंडोज 10 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है और इसमें आपको Intel Celeron dual core processor देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 1.1 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर स्पीड भी देखने को मिल जाता है और इसमें आपको Intel UHD 600 graphic processor भी देखने को मिल जाता है। रैम टाइप की बात करें तो इसमें आपको L P D D R four RAM type देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको four G B RAM, one twenty eight G B का एस एस डी भी देखने को मिल जाता है। और साथ ही में दोस्तों इसमें आपको wifi, Bluetooth, webcam, dual stereo speaker जैसे यहाँ पे फीचर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन इसमें भी आपको डीवीडी ड्राइव देखने को नहीं मिलता है। बात करें इसके प्राइस की तो आपको तेईस हजार पाँच सौ रुपए में देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल बात करें दोस्तों इस लैपटॉप की, तो ये लैपटॉप दूसरे नंबर पर इसीलिए आता है क्योंकि इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है वो फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, जो कि बहुत बढ़िया है। अभी तक जितने भी लैपटॉप आपको बताए हैं उसमें आपको या तो एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है या तो आपको नॉर्मल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, लेकिन इसमें आपको फुल एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और इसमें आपको प्रोसेसर भी अच्छा देखने को मिल जाता है और जो बेसिक फीचर्स हैं वो भी आपको देखने को मिल जाते हैं, चाहे इसका वेबकैम हो गया, वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, डुअल स्टीरियो स्पीकर, ये सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं, इसलिए मैंने इसको दूसरे नंबर पर रखा है। तो फाइनली दोस्तों आज की लिस्ट में जो नंबर एक पे लैपटॉप आता है वो लेनोवो की तरफ से है और वो है Lenovo ThinkPad। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 14 इंच की एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको विंडोज 10 प्रो ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है और इसमें आपको Intel core i5 second generation processor देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 2.5 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर स्पीड भी देखने को मिल जाती है और इसमें integrated Intel HD graphic 3000 graphic processor भी देखने को मिल जाता है। इसके रैम टाइप की बात करें तो इसमें आपको D D R three H D RAM type देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको four G B RAM, three hundred twenty G B का एस एस डी देखने को मिल जाता है और इसमें आपको 55 वाट आवर का बैटरी भी देखने को मिल जाता है और इसमें भी आपको वाईफाई, ब्लूटूथ, वेबकैम जैसे बेसिक फीचर देखने को मिल जाते हैं। बात करें इसके प्राइस की तो आपको चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल बात करें दोस्तों इस लैपटॉप की, इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है, यहाँ तक कि जो बैटरी देखने को मिलती है, वो सारी चीजें आपको बहुत बढ़िया देखने को मिल जाती है। और इसमें आपको सारे बेसिक फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि वेबकैम हो गया, वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं।
तो दोस्तों ये थे आज के top 5 best laptop under 25000 rupees. और आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर बताना, और आपको कौन सा लैपटॉप सबसे ज़्यादा पसंद आया है उसको भी कमेंट में जरूर बताना। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।